भक्त नामदेव भारत के प्रसिद्ध संत थे। संत नामदेव संत ग्यानेश्वर के साथ पूरे महाराष्ट का इन्होंने भ्रमन किया, भक्ति गीत रचे और जनत जनार्दन को समता और प्रभु भक्ति का पाठ पढ़ाया। धार्मिक पुस्तकों में मिलती हैं। आज मैं इनी के एक कथा सुनाने जा रही हूं आपको। एक दिन नामदेव जी के पिता किसी काम से बाहर जा रहे थे। उन्होंने नामदेव जी से कहा कि अब उनके स्थान पर वे है ठाकुर जी की सेवा करेंगे। ठाकुर को स्नान कराना, मंदिर को स्वच रखना वर ठाकुर को दूद चड़ाना। जैसे सारी मर्यादा मैं पूर्ण करता हूं वैसे तुम भी करना। देखना लापरवाई या आलस्य मत करना, नहीं तो ठाकुर जी नाराज हो जाएंगे। नामदेव जी ने वैसा ही किया जैसे पिता जी समझा कर गए थे। जब उन्होंने दूद का कटोरा भर कर ठाकुर जी के आगे रखा और हाथ जोड़कर बैठे। वो देखते रहे कि ठाकुर जी किस तरह दूद पीते हैं। ठाकुर ने दूद कहां पीना था? वो तो पत्थर की मूर्ती थे। नामदेव को इस बात का पता नहीं था कि ठाकुर को चमच भर कर दूद लगाया जाता, वशेश दूद पंडिस पी जाते थे। उन्होंने बिंती करनी शुरू की, हे प्रभू, मैं तो आपका चोटा सा सेवक हूँ, दूद लेकर आया हूँ, कृपा करके इसे ग्रहन कीजिए। वक्त ने अपनी बेचैनी इस प्रकार प्रकट की, उन्होंने कहा, हे प्रभू, ये दूद मैं कपला गाय से दो कर लाया हूँ, हे मेरे गोबिंद, यदि आप दूद पी लेंगे, तो मेरा मन शान्त हो जाएगा, नहीं तो पिता जी नाराज होंगी, सोने की कटोरी मैंने आपके आगे रखी है, पी जिये, दूद पी जिये प्रभू, मैंने कोई पाप नहीं किया, यदि मेरे पिता जी से प्रते दिन दूद पीते हो, तो मुझसे आप क्यों नहीं ले रहे, हे प्रभू, दया करें, पिता जी मुझे पहले ही बुरा वा निकम्मा समझते हैं, वो कार्य नामदेव ने कर दिया, उस मासूम बच्चे को पंडितों की बहिमानी का पता नहीं था, वो ठाकर जी के आगे मिन्नतें करता रहा, अंत में प्रभू भक्त की भक्ती पर खिंचे हुए आ गए, और पत्थर की मूर्ती द्वारा हसे, एक भक्त प्रभू के हृते म बस गया, नामदेव को देखकर प्रभू हस पड़े, हस कर उनने दोनों हाथ आगे बढ़ाए और दूद पी लिया, दूद पीकर मूर्ती फिर वैसे ही हो गई, दूद पिलाकर नामदेव जी घर चले गए, इस प्रकार प्रभू ने उनको साक्षा दर्शन दिये, ये नाम प्रभू वाले हो गए, और जो वचन मूँ से निकलते, वही सत्ते होते, जब आपके पिताजी को ये ग्यान हुआ, कि आपने ठाकर में जान डाल दी, वो दूद पिलाया, तो वो बहुत प्रसंद होए, और उनोंने समझा, कि उनका कुल सफल हो गया है